Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो फाइनली डीवीसी ने gate से रिक्रूटमेंट के लिए एडवर्टाइजमेंट रिलीज़ कर दिया है। तो चलिए देखते हैं कि कितनी ज़्यादा वैकेंसी है और कितने ब्रांच के लिए इन्होंने निकाला है और क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ठीक है। तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे रिक्रूटमेंट नोटिस पे, तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा एंड आपको दिख रहा है यहाँ से आप अप्लाई भी कर सकते हो और ये एडवर्टाइजमेंट भी पढ़ सकते हो, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि ये मैंने एडवर्टाइजमेंट खोला हुआ है डीवीसी का। सबसे पहले आपको यहाँ पे दिख रहा है कि जो ये रिक्रूटमेंट प्रोसेस है gate 2023 से होगा और जो है एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग के फॉर्म में सिलेक्शन होगा और कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं, mechanical, electrical, civil, C and I, I T and chemical engineering के कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल हैं इस डीवीसी के सिलेक्शन प्रोसेस में, ठीक है। तो जिनको अप्लाई करना होगा वो एडवर्टाइजमेंट पढ़ सकते हैं एंड कैसे अप्लाई करना है कर सकते हैं। जो मेन इंपॉर्टेंट है कि सीटें कितनी हैं, तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि जो सीटें हैं मैकेनिकल की टोटल 59 सीटें हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिकल की 58 सीटें हैं, सिविल की 39 सीटें हैं एंड सी एंड आई की आपको 15 सीटें हैं। एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग आईटी में 3 सीटें हैं एंड केमिकल में 2 सीटें हैं। तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि you know बहुत दिनों बाद डीवीसी में स्पेशली मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल के लिए 58 59 सीटें हैं। एंड आपको पता है कि इससे पहले जो 23 से रिक्रूटमेंट हुआ था आईओसीएल में, एनटीपीसी में, वो सभी कैंडिडेट जा चुके हैं। तो अब जो कैंडिडेट एवरेज gate score के थे या जिनका रैंक you know 800 से लेके 1500 के बीच में था, उनके लिए ये कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। तो आप ध्यान से अप्लाई कीजिए एंड एक महीने का ये फॉर्म विंडो ओपन रहेगा, जो भी सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड है अरेंज करके अप्लाई कीजिए। एंड आपको यहाँ पे दिख रहा है कि जो पे स्केल है 56,000 से लेके 1,77,000 के बीच में है। एंड ये जो पे मैट्रिक्स है लेवल टेंथ का है, सेवन्थ सीपीसी का है, ठीक है। और जो हमारा ग्रेड रहेगा एम टू ग्रेड का। तो यहाँ पे जो प्योरली इसका सिलेक्शन है ये gate 2023 स्कोर पे है, इसमें कोई भी इंटरव्यू नहीं होने वाला है। इसमें डायरेक्ट आपको अप्लाई करना होगा, उसके बाद इसमें आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा सीधे, इसमें कोई इंटरव्यू नहीं है, ठीक है। एंड जो कॉलिंग रेशियो है वन रेस टू फाइव का है, तो आपको यहाँ सिक्सटी वैकेंसी पे वन रेस टू फाइव का कॉल है। It means कि आपको नियरली थ्री हंड्रेड कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, ठीक है, डीवी के लिए। You know एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी बहुत टाइम बाद आया, क्योंकि जो you know 800 से लेके 1500 के बीच के कैंडिडेट थे या उसके ज़्यादा gate रैंक के कैंडिडेट थे, वो काफ़ी परेशान थे, क्योंकि पिछली बार जो था रिक्रूटमेंट काफ़ी जल्दी हुआ था, इस बार इलेक्शन की वजह से बहुत ही बहुत लेट चल रहा है। तो ये आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो जितने लोग कैंडिडेट हैं वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, आपके लिए खुशखबरी है, एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.